अगर आप आपके अपनों को कनाडा बुलाना चाहते हैं पर वीजा रिजेक्शन या इमिग्रेशन प्रोसेसेस की कॉम्प्लिकेशन से डरते हैं तो world's largest immigration group WWICS के पास है आपकी इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन। हम हर तरह की इमिग्रेशन से डील करते हैं। WWICS।
PM Narendra Modi Tamil Nadu और केरल के दौरे पर हैं। Tamil Nadu दौरे पर पीएम ने Chennai में सेना को Arjun Tank सौंपा है। इसके साथ ही कई योजनाओं का भी उद्घाटन किया। प्रदेश में अप्रैल और मई में विधानसभा के चुनाव होने हैं। ऐसे में पीएम का ये दौरा अहम माना जा रहा है। Chennai में PM Modi ने Indian Army के प्रमुख एम एम नरवाणे के माध्यम से Arjun main battle tank MK-1A भारतीय सेना को सौंपा। मौके पर उन्होंने कहा कि हम अपने सशस्त्र बलों को दुनिया में सबसे ज्यादा मॉडर्न फोर्स बनाने की दिशा में आगे भी काम करते रहेंगे। इसी के साथ भारत को रक्षा क्षेत्र में आत्मनिर्भर बनाने की दिशा में फोकस तेजी के साथ आगे बढ़ेगा। हमारे सशस्त्र बलों ने कई बार दिखाया है कि वो मातृभूमि की रक्षा करने में पूरी तरह से समर्थ हैं। उन्होंने ये भी दिखाया कि भारत शांति में विश्वास रखता है, लेकिन भारत किसी भी हालात में अपनी संप्रभुता की रक्षा करेगा। इस नए टैंक के बारे में कुछ अहम जानकारियां हैं, वो हम आपको बता देते हैं। इस टैंक को combat vehicles research and development establishment यानी CVRDE और defence research and development organisation यानी DRDO ने मिलकर बनाया है। DRDO के मुताबिक अर्जुन पुराने Arjun MBT MK1 का एक उन्नत संस्करण है। इसमें 14 प्रमुख अपग्रेड किए गए हैं। ये टैंक बेहतर गोलाबारी, उच्च गतिशीलता, ज़्यादा सुरक्षा और जो चालक दल है उनके नज़रिए से बेहतरीन बताया जा रहा है। न्यूज़ एजेंसी ANI से बात करते हुए DRDO के सेक्रेटरी सतीश रेड्डी ने बताया कि इस टैंक में 71 अतिरिक्त फीचर दिए गए हैं और उन्होंने बताया कि 118 टैंक का ऑर्डर साढ़े आठ हज़ार करोड़ रुपए का है। पीएम Tamil Nadu में थे तो तमिल अधिकारों और श्रीलंका पर बात होनी भी लाजमी थी। Chennai में पीएम ने कहा कि अल्पसंख्यक तमिल समुदाय के अधिकारों के मुद्दे श्रीलंका के सामने लगातार उठाए गए हैं। हम ये सुनिश्चित करने को प्रतिबद्ध हैं कि वे समानता, न्याय, शांति और सम्मान के साथ वहां रहें। उन्होंने कहा कि मौजूदा वक्त में कोई भी भारतीय मछुआरा श्रीलंका की हिरासत में नहीं है। 313 नावों को छोड़ा गया है और हम बाकी नावों को छुड़ाने के लिए भी काम कर रहे हैं। 14 फरवरी 2019 को पुलवामा हमला हुआ था। पुलवामा हमले की दूसरी बरसी थी तो पीएम ने इस पर भी कहा। उन्होंने कहा कि इस दिन को कोई भी भारतीय नहीं भूल सकता। हम उन सभी शहीदों को श्रद्धांजलि देते हैं जो उस हमले में शहीद हुए थे। हमें अपने सुरक्षा बलों पर गर्व है, उनकी कहानी एक पीढ़ी को प्रेरित करती रहेगी। इसके अलावा मोदी ने Tamil Nadu में कई प्रोजेक्ट्स की आधारशिला रखी तो कई प्रोजेक्ट्स का उद्घाटन भी किया। जैसे PM Modi ने Chennai और अट्टीपट्टू के बीच चौथी रेलवे लाइन का उद्घाटन किया। दो सौ तिरानवे करोड़ की कीमत वाली इस 22 किलोमीटर लंबी रेलवे लाइन को Chennai और तिरुवल्लूर जिले के बीच में ये स्थापित की गई है। ये इन दो जिलों को जोड़ेगी आपस में। इसके अलावा पीएम ने Chennai मेट्रो रेल के पहले चरण के विस्तार का भी उद्घाटन किया है। 3770 करोड़ रुपए की लागत से करीब 9 किलोमीटर लंबा ये ट्रैक उत्तरी Chennai को एयरपोर्ट और सेंट्रल रेलवे स्टेशन से जोड़ेगा। इसके अलावा पीएम ने आईआईटी मद्रास के डिस्कवरी कैंपस की आधारशिला रखी है। इस कैंपस को Chennai के पास थाईरूर में 1000 करोड़ की लागत से बनाया जाएगा। ये प्रधानमंत्री के Tamil Nadu दौरे की अपडेट्स थी आप, आपके लिए। प्रधानमंत्री केरल में होंगे, उसकी अपडेट्स भी The Lallantop आप तक पहुंचाएगा। आपके लिए ये सारी जानकारियां जुटाई थी मेरे साथी आदित्य ने। देखते रहिए, बने रहिए The Lallantop के साथ। शुक्रिया।